Welcome back to our YouTube channel. आज की वीडियो में हम जानेंगे कि mutual funds क्या होते हैं और इनमें किस तरह से हमें निवेश करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, mutual fund का मतलब होता है कि एक ऐसा फंड जहाँ पर बहुत से इन्वेस्टर्स का पैसा कॉमन फंड की तरह एक खास जगह पर कलेक्ट हो और उससे आपको और जिन इन्वेस्टर्स ने अपने पैसे इसमें इन्वेस्ट किए हैं उनको अच्छा बेनिफिट मिल सके। इसको अगर और आसान शब्दों में कहा जाए तो mutual fund एक कॉमन फंड है जहां पर एक फंड मैनेजर आपके पैसों को अच्छी जगहों पर इन्वेस्ट करता है और जिससे कि आपको Profit मिलता है। जी हाँ दोस्तों, जिससे हम जब भी किसी कंपनी में शेयर्स को बाय करते हैं या फिर हम किसी कंपनी के स्टॉक्स में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो हमें वहाँ पर उसके बदले में यहाँ पर शेयर्स मिलते हैं। ठीक उसी तरह से जब हम mutual fund में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तब हमें mutual fund की यूनिट्स मिलती हैं। इसमें भी सेम जिस तरह से शेयर्स की प्राइस बढ़ने से हमें अच्छा Profit होता है, उसी तरीके से mutual fund में भी nav होता है। जी हाँ दोस्तों, जिसका मतलब होता है नेट एसेट वैल्यू, जिसके बढ़ने से ही हमें अच्छा बेनिफिट होता है। अब अगर एक इसको एग्जांपल से समझें तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि मान लीजिए आपने किसी mutual fund में दो लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं और उस mutual fund की जो nav है वो सौ रुपये की है। इस तरह से हमें उस mutual fund की जो टोटल यूनिट्स मिलेंगी वो मिलेंगी दो लाख डिवाइडेड बाई हंड्रेड। इस तरीके से हमें दो हज़ार यूनिट्स मिल जाएंगी। अब अगर एक साल बाद अगर इन यूनिट्स की वैल्यू सौ रुपये से बढ़कर डेढ़ सौ रुपये हो जाएगी तो हमें एक साल बाद कितना Profit मिलेगा। तो दोस्तों हमें इस तरीके से एक साल बाद दो हज़ार इंटू अगर हम यहाँ पर वन फिफ्टी करेंगे तो हमें टोटल यहाँ पर तीन लाख रुपए मिलेंगे। इसका मतलब है एक साल पहले जब हमने mutual fund में दो लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे जिसकी वैल्यू एक साल बाद तीन लाख रुपए हो चुकी है, तो यहाँ पर हमें जो टोटल यहाँ पर Profit मिला है वो है दो तीन लाख माइनस दो लाख। इसका मतलब है हमारा टोटल जो यहाँ पर Profit हुआ है वो एक लाख रुपए का हुआ है। यहाँ पर मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा कि शेयर मार्केट में शेयर्स की प्राइस हर दिन काफ़ी बार बढ़ती और घटती रहती है, जिससे कि कभी-कभी हमें शॉर्ट टर्म में अच्छा बेनिफिट भी हो जाता है तो वहीं कभी-कभी हमें बहुत ज़्यादा लॉस भी हो जाता है और हमें नुकसान झेलना पड़ता है। लेकिन mutual fund के केस में ऐसा नहीं होता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर दिन भर में सिर्फ एक बार ही फंड की जो nav होती है वो एक बार ही चेंज होती है और एक दिन में इन्वेस्ट करने वाले सभी इन्वेस्टर को एक ही nav पर सेम यूनिट्स मिलती हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर एक और चीज़ होती है कि आप mutual fund में दो तरीके से निवेश कर सकते हैं। एक होता है Lumpsum, दूसरा होता है SIP। अब Lumpsum और SIP क्या होते हैं और आप mutual fund में इन दोनों तरीके से किस तरीके से इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। आज के लिए बस इतना ही है दोस्तों। I hope आप समझ गए होंगे कि mutual fund क्या होता है और ये किस तरीके से आपके पैसों को बढ़ाता है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।